हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल study material पे। फ्रेंड्स, आज से हम HTET 2023 की preparation स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप सभी को बताया था कि मैं अपने इस चैनल पर आपको जो 90 नंबर का पोर्शन होता है prt, tgt, pgt, HTET के एग्जाम में, उसकी कंप्लीट तैयारी यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट कराने वाली हूँ। कंप्लीट क्लासेस मैं आपको दूंगी और आज से ही ये क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। सबसे पहले मैंने एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने cdp psychology जो आपकी 30 नंबर की पूछी जाती है prt, tgt और pgt लेवल पे, ठीक है, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताए थे जो बार बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, जहां से ही एग्जाम में क्वेश्चंस बनते हैं। 30 नंबर की cdp psychology आती है तो लगभग आपके 27-28 क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट देखने को उन्हीं टॉपिक से मिल जाते हैं। सो फ्रेंड्स, आज से मैं आपको वही टॉपिक जो है कराने वाली हूँ। उसके बाद इंग्लिश, हिंदी, मैथ, रीजनिंग और हरियाणा जी के जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कंप्लीट मैं आपको बेसिक से एडवांस लेवल की कराऊंगी। मैं आपको फिर से बता दूं, जो आपका prt, tgt, pgt का 90 नंबर का जो पोर्शन होता है बिल्कुल सेम ही होता है, कॉमन होता है, ठीक है, बस लेवल थोड़ा एक्सटेंड होता है, थोड़ा ईजी हो जाता है prt में tgt और pgt के मुकाबले। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप HTET 2023 की preparation कर रहे हो तो ये चैनल आपके लिए मोस्ट हेल्पफुल रहेगा, ठीक है, आपकी तैयारी के लिए। अगर आप इस चैनल को फॉलो करते हो HTET 2023 के एग्जाम कंडक्ट होने तक, तो मैं 100% गारंटी लेती हूँ कि आपका HTET का एग्जाम जरूर क्वालिफाई होगा। लास्ट ईयर की तरह इस, इस बार भी हम HTET 2023 की कंप्लीट preparation इस चैनल के माध्यम से करने वाले हैं। तो चलिए आज का जो आपका फर्स्ट टॉपिक है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने बताया था आपको, बाल विकास। बाल विकास का ही ये टॉपिक रहेगा, वृद्धि एवं विकास। तो चलिए इस टॉपिक की शुरुआत करते हैं। जय माँ सरस्वती। सबसे पहले मैं आपको बता दूं वृद्धि क्या होती है और विकास क्या होती है, फिर इनके जो पॉइंट है वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। सबसे पहले समझिए कि अभिवृद्धि, वृद्धि जब हमारे शरीर की संरचना या आकार बढ़ना शुरू होता है तो उसे हम वृद्धि कहते हैं, ठीक है। जैसे हम बड़े हो रहे हैं, हमारी हाइट बढ़ रही है, हमारा वेट बढ़ रहा है, तो ये क्या है, ये वृद्धि के अंदर आ-, आते हैं, ठीक है। ये वृद्धि हो रही है हमारे शरीर की, हमारे आकार की, हमारा जो शेप होता है, स्ट्रक्चर होता है, उसमें जो चेंज हो रहा है, वो चेंज जो हमें दिखाई दे रहा है, हम उसी को क्या कहते हैं, वृद्धि कहते हैं। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया हो। उसके बाद ये, अ, एक ही पॉइंट बनेगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक। उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट आपका, वृद्धि का जो स्वरूप होता है बाहरी होता है। अब देखो आपकी हाइट बढ़ रही है, मेरी हाइट बढ़ रही है, आपकी हाइट बढ़ रही है, तो आप देख पा रहे हो, ठीक है, सामने वाले भी देख पा रहे हैं, तो कैसा रहेगा आपका जो वृद्धि का स्वरूप रहेगा, वो बाहरी हो रहा है। अगर उसको देख पा रहे हो तो उसका स्वरूप कैसा है, बाहरी होता। उसके बाद कुछ समय के बाद रुक जाती है। अब जैसे आपकी हाइट बढ़ रही है, ऐसा तो नहीं है कंटिन्यू आपकी लाइफ टाइम हाइट बढ़ती रहेगी, एक समय पे आके आपकी हाइट क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। तो क्या रहेगा, कुछ समय के बाद क्या होती है, वृद्धि रुक जाती है। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। वृद्धि अभिवृद्धि से एक क्वेश्चन 100% बनता है prt, tgt, pgt level पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ठीक है। मैं वही आपको चीज़ें कराऊंगी जो एग्जाम ओरिएंटेड होती है और जहाँ एग्जाम में क्वेश्चन बनता ही बनता है।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आपका, वृद्धि क्रम के अनुसार नहीं चलती। क्रम कैसे, अब देखोगे आप, एक बच्चा जिसकी हाइट बढ़ रही है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसकी हाइट ही बढ़ती रहेगी, हाइट रुक जाएगी, हाइट बढ़ने से रुक जाएगी तो उसका वेट बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये है कि उसका कोई निश्चित क्रम नहीं है कि इसकी हाइट ही हाइट बढ़ेगी, कभी उसकी हाइट बढ़ती है, कभी उस वेट बढ़ता है, तो ये होता है वृद्धि का, ठीक है। तो कभी हाइट बढ़ती है, कभी वेट बढ़ता है, तो जो वृद्धि है जिसको हम देख पा रहे हैं तो उसका कोई निश्चित क्रम नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है, वृद्धि का हम मापन कर सकते हैं। मापन कैसे कर सकते हैं? अब आपकी हाइट बढ़ी है, मैंने आपसे कहा जो आपकी लंबाई चौड़ाई जो बढ़ रही है वही तो वृद्धि है, जो हम देख पा रहे हैं वो जिसका स्वरूप क्या है, बाहरी है, ठीक है, वही तो वृद्धि है। अब लंबाई को आप नाप सकते हो, बिल्कुल नाप सकते हैं, ठीक है। वेट को हम, उसके भार को हम माप सकते हैं, बिल्कुल माप सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि जो वृद्धि है हम उसका क्या कर सकते हैं, मापन कर सकते हैं, मेजरमेंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, वृद्धि केवल परिमाणात्मक होती है, ठीक है। कैसी होती है वृद्धि? परिमाणात्मक होती है। उसके बाद जो आपका नेक्स्ट पॉइंट है, वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे हमने वृद्धि को पढ़ा है, अब ये कह रहा है लास्ट पॉइंट में वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। इसके बाद जो नेक्स्ट हेडिंग आपकी आएगी वो विकास आएगी, उसमें आपको विकास के पॉइंट में समझाऊंगी, आप इजिली इस पॉइंट को समझ जाओगे कि कैसे वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। और एक चीज़ है, जैसे कि कोई आदमी मोटा होता जा रहा है, ठीक है, तो उसकी वृद्धि हो रही है। मोटा मैंने बताया आपको, किसी का वेट बढ़ रहा है, मोटा हो रहा है, ठीक है, किसी की हाइट बढ़ रही है, ये सब क्या है, वृद्धि है, वृद्धि हो रही है। परंतु ये ज़रूरी नहीं है कि मोटा होने से उसका क्रियात्मक विकास भी बढ़े। क्रियात्मक विकास, सामाजिक विकास, ये सब क्या होते हैं, इनको हम देख नहीं पाते, ये हमारे अंदर होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा विकास होती है, जिसको हम देख पा रहे हैं वो वृद्धि है, जिसको हम नहीं देख पाते वो क्या है, विकास है, डेवलपमेंट है। तो यहाँ पे हम कह नहीं सकते वृद्धि हो जाएगी पर ज़रूरी नहीं है कि उसका विकास भी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। आप देखोगे जैसे कोई होते जिसकी हाइट नहीं बढ़ती है, तो ऐसा नहीं है कि उसकी हाइट नहीं बढ़ी कि उसमें दिमाग नहीं है। आप देखोगे छोटी हाइट वाले जो रहेंगे वो इतने इंटेलिजेंट हो जाते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि उसकी वृद्धि नहीं है तो उसका विकास भी ना हो, उसका विकास जो है प्रॉपर होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं। और उसके बाद चलते हैं जो हमारा विकास रहेगा उसके जो पॉइंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको नोट कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट है आपका विकास, ठीक है, डेवलपमेंट। जब हमारे मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक तथा बौद्धिक पक्षों में परिपक्वता आती है तो उसे क्या कहते हैं, विकास कहते हैं, ठीक है। जब हमारा मेंटल, सोशल, इमोशन, इनमें क्या होती, क्या आती है, मैच्योरिटी, परिपक्वता, तो उसी को हम क्या कहते हैं, विकास कहते हैं। जब जैसे कि आपका जो मेंटल लेवल है, ठीक है, आपका जो सामाजिक विकास है वो क्या है, डेवलप हो जाए, ठीक है, अच्छे से आ, वो क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए, तो वो क्या है, विकास होना होता है। जैसे वृद्धि बढ़ रही है, आपकी हाइट बढ़ रही है, तो क्या कहेंगे, वृद्धि हो रही है, ठीक है। उसी तरह से आपका इमोशनल, मेंटल, सोशल डेवलपमेंट हो रहा है तो उसी को हम कहते हैं विकास, विकास हो रहा है, ठीक है, अच्छे से, तो वो चीज़ें रहती हैं आपकी विकास। नेक्स्ट जो पॉइंट है, विकास का जो स्वरूप है आंतरिक एवं बाहर दोनों होता है। अब देखो मैंने आपको बताया था जो वृद्धि होती है उसका जो स्वरूप होता है, कैसा होता है, बाहर होता है। जैसे कि लंबाई को आप देख पा रहे हो, भार को आप देख पा रहे हो, नाप पा रहे हो, तो बाहर होता है। लेकिन विकास जो है का जो स्वरूप है वो आंतरिक और बाह्य दोनों होता है, दोनों प्रकार का होता है, ठीक है। जैसे कि उदाहरण मैं दूँ आपको मस्तिष्क। अब मस्तिष्क है आपका क्या है, अब आपका माइंड है, ठीक है। अगर आप पहले तो वो आंतरिक है, आपके माइंड में कितना डाटा है आपको नहीं दिख रहा है। दूसरा, लेकिन जब आप उसको एक्सप्लेन करोगे, अपनी नॉलेज को किसी को बांटोगे तो सामने वाले को दिखेगा, ठीक है, कि हाँ इसका जो आईक्यू लेवल है इतना अच्छा है। तो वो क्या है, उसका उसको दिख भी रहा है और उसका आंतरिक भी है और बाहर दोनों प्रकार से हो जाएगा, भाषा ज्ञान इस तरह से। तो आप कह सकते हो जो विकास का स्वरूप है आंतरिक और बाह्य दोनों होता है, लेकिन वृद्धि जो मैंने आपको बताया था, वृद्धि वृद्धि का जो स्वरूप है हमेशा बाह्य ही होता है, ठीक है। विकास का दोनों होता है, आंतरिक भी और बाह्य भी। उसके बाद जीवन भर विकास चलता है, ठीक है। वृद्धि मैंने आपको बताई थी, वृद्धि क्या है, कुछ समय के बाद रुक जाती है, आपकी जो हाइट है कुछ समय के बाद रुक जाएगी, लेकिन विकास आपका जब तक आप जी, जीवन आपका रहेगा मृत्यु तक आपका क्या है, विकास चलता रहेगा, मतलब पूरी लाइफ टाइम, ठीक है, लाइफ लॉन्ग प्रोसेस रहता है आपका विकास का। तो ये पॉइंट भी आपको समझना है। उसके बाद विकास में निश्चित क्रम होता है। अब मैंने आपको बताया था वृद्धि में निश्चित क्रम नहीं होता है ना, कभी आपकी हाइट बढ़ रही है, कभी आपका वेट बढ़ रहा है, तो निश्चित नहीं होता, लेकिन विकास में निश्चित क्रम होता है। उदाहरण, हम अपना जितना विकास करना चाहते हैं उतना विकास हो जाएगा, मानसिक विकास भी, सामाजिक विकास भी, जितना हम चाहेंगे हाँ, हमारा उतना ही होगा। अब जैसे आपकी पढ़ाई से रिलेटेड चीज़ें हो गई, आप जितना पढ़ोगे आपको उतना ज्ञान क्या होगा, अचीव होगा। तो वही चीज़ें होती हैं, अगर आप जितना अपना विकास करना चाहते हो उतना आपका विकास हो जाएगा, चाहे वो विकास कुछ भी हो, सामाजिक हो, मानसिक हो, कुछ भी हो, तो आप जितना अपना विकास चाहोगे आपका उतना हो जाएगा। तो ये होता है, ठीक है। उसके बाद विकास का मापन नहीं कर सकते, अब विकास का हम मापन नहीं कर सकते, वृद्धि को हम माप रहे थे, ठीक है, वृद्धि को हम नाप रहे थे, हाइट को, वेट को, लेकिन विकास को हम माप नहीं सकते, मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं, केवल मानसिक विकास का मापन कर सकते हैं, ठीक है। विकास का मापन नहीं कर सकते, केवल मानसिक, सॉरी यहाँ पे ये पॉइंट आप इस तरह से समझिए, विकास का मापन नहीं कर सकते, ये कह रहा है वृद्धि को माप सकते थे, हाइट को, वेट को, ठीक है, लेकिन विकास का मापन नहीं कर सकते। और विकास में ही जो आपका मानसिक विकास आता है, विकास में बहुत सारी चीज़ें आती है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग पॉइंट में बताया था, मानसिक विकास ये भी विकास के अंदर आता है, सामाजिक विकास होना, संवेगात्मक विकास होना, बोध विकास होना, तो ये सारे किसके पॉइंट है, विकास के पॉइंट है। और इन पॉइंट्स में जो आपका मानसिक, इन पॉइंट्स में जो आपका मानसिक विकास है उसका मापन आप कर, कर सकते हो, ठीक है, मानसिक विकास का मापन आप कर सकते हो। जैसे विकास का हम सीधे सीधे मापन नहीं कर सकते, जैसे उदाहरण है सामाजिक विकास, नैतिक विकास, तो इनको हम सीधे सीधे माप नहीं सकते, केवल मानसिक विकास को। अब जैसे आपका कोई टेस्ट ले, ठीक है, तो आपके टेस्ट में जो स्कोर आएगा वही तो मापन रहेगा कि आपको उस, उस चीज़ की कितनी नॉलेज है, तो वो एक प्रकार से मानसिक मापन हो जाएगा, ठीक है। आई होप कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। उसके बाद विकास परिमाणात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। जो विकास है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव दोनों ही प्रकार का होता है, ठीक है, ये पॉइंट भी आपका मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, ये भी आपको याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आप चाहो तो साथ में नोट्स भी बना सकते हो, स्क्रीनशॉट से लेके भी आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन एंड में जब आप मेरा कंप्लीट cdp psychology का syllabus हो जाएगा तो मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगी, ठीक है, कंप्लीट, जिससे क्या आप रिवीजन भी कर सकते हो।
तो आप जो डेली में क्लासेस डाल रही हूँ उनको फॉलो कीजिए, ठीक है। थोड़ा थोड़ा ही पढ़ना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना है। अभी से दो ढाई घंटे आप बस HTET के लिए निकाल लीजिए, बाकी आप जो कंटिन्यू अपना वर्क कर रहे हो, किसी और एग्जाम की preparation अगर आप कर रहे हो, ठीक है, उसी के साथ अगर आप अपना जॉब कर रहे हो तो वो भी आप कर सकते हो। दो ढाई घंटे आप अपना HTET के लिए दीजिए, चार पाँच महीने में आपकी कंप्लीट preparation HTET के एग्जाम के लिए हो जाएगी, इनफ रहेगी। एंड में एक पंद्रह बीस दिन आप कंप्लीट जो आपने चीज़ें की हैं उनका रिवीजन कर लेना, आपका HTET का एग्जाम हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई हो जाएगा। इसी तरह मैंने लास्ट ईयर दो हज़ार बाईस में HTET का जो एग्जाम था उसकी preparation कराई थी और बहुत बहुत सारे बच्चों का HTET का एग्जाम भी क्लियर हुआ था, बहुत अच्छा रिजल्ट बच्चों का देखने को मिला था। तो इस साल भी आप बने रहे चैनल पर, आप पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। कंप्लीट वीडियोज़ को फॉलो करो, आपका HTET का एग्जाम भी निकलेगा और, और मोटिवेट भी रहोगे, ठीक है। तो अपनी तैयारी करते रहना। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है आपका, विकास वृद्धि के बिना भी संभव है। अब मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, जो वृद्धि है, वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, बताई थी ये चीज़ मैंने, ठीक है। वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है, नहीं, जैसे कि किसी की हाइट बढ़ रही है तो ज़रूरी नहीं है, ठीक है, कि उसका जो है मेंटल लेवल भी डेवलप रहे, उसकी जितनी हाइट है, कहते हैं ना जितना तू बड़ा है तो उसमें दिमाग नहीं है बिल्कुल भी, तो इस तरह से तो ये ज़रूरी नहीं है। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि किसी की हाइट नहीं बढ़ी तो उसमें दिमाग नहीं होगा, ठीक है, उसका जो मेंटल डेवलपमेंट नहीं हुआ है या फिर उसका सोशल डेवलपमेंट नहीं हुआ है। तो वृद्धि होने से विकास हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। और यहाँ पे कहा गया है विकास वृद्धि के बिना भी संभव है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है किसी की वृद्धि हुई है नहीं हुई है, वो मोटा है पतला है लंबा है छोटा है, इस चीज़ से कोई डिपेंड नहीं करता है, लेकिन उसका विकास फिर भी हो सकता है, उसके विकास जब भी क्या है संभव है, क्योंकि कुछ व्यक्तियों का आकार ऊंचाई या भार नहीं बढ़ता, परंतु उनमें नैतिक विकास, सामाजिक विकास, बौद्धिक विकास अवश्य होता है, ठीक है। तो ये रहेगा आपका वृद्धि एवं विकास के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, और यहाँ से इन पॉइंट से बाहर आपकी एक भी चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं, ठीक है। वृद्धि और विकास से अगर जो है क्वेश्चंस आएंगे तो इन्हीं पॉइंट से निकल के आएंगे, इनसे बाहर नहीं आएंगे। इसी के साथ बता दूं आपका सी टेट का एग्जाम हो, रीट एग्जाम हो, यूपी टेट एग्जाम हो, कोई भी आपका एग्जाम हो, तो आपका जो है सभी के लिए C D P psychology most important रहेगी, HTET के लिए तो है ही है। उसके बाद कुछ विकास के आयाम भी है, ठीक है। दो तीन मिनट की वीडियो और है, कंप्लीट इस वीडियो को वॉच कर लीजिए, आपका वृद्धि एवं विकास से एक या दो नंबर आज के पक्के हो जाएंगे। उसके बाद आपके जो नेक्स्ट पॉइंट है विकास के आयाम, ठीक है। तो विकास के आयाम है डोमेन ऑफ डेवलपमेंट, शारीरिक विकास फिजिकल डेवलपमेंट, गत्यात्मक विकास मोटर डेवलपमेंट। ये आपके विकास के दो आयाम होते हैं, शारीरिक विकास और गत्यात्मक विकास, ठीक है। और गत्यात्मक विकास भी आपका जो है दो प्रकार के होते हैं, और गत्यात्मक विकास क्या रहेगा और शारीरिक विकास क्या रहेगा ये भी एक बार समझ लीजिए। शारीरिक विकास जो फिजिकल डेवलपमेंट आपका हो रहा है वो आपके शारीरिक विकास के अंदर ही आएगा, ठीक है। और गत्यात्मक विकास यह एक तरह से बालक के शारीरिक विकास से ही जुड़ा होता है, ठीक है। जैसे मसल्स, आपकी हड्डियों की क्षमता, उन पर कंट्रोल करने से संबंधित, ठीक है। गत्यात्मक विकास में बालकों के चलने, दौड़ने, कूदने, भोजन करने आदि विषयों को शामिल किया जाता है। आपको ये समझना है। और जो गत्यात्मक विकास है वो दो भागों में बटा होता है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन फंसता है, फाइन मोटर स्किल्स और ग्रोस मोटर स्किल्स, ठीक है। तो यहाँ पे समझिए, इसमें मसल्स का कम यूज़ होता है। जो आपका फाइन मोटर स्किल्स है, यहाँ पे मसल्स का कम यूज़ होता है। जैसे एग्जांपल राइटिंग करना, कटिंग करना, आप कुछ लिख रहे हो, कटिंग कर रहे हो, ठीक है। तो इसमें क्या है, आपका मसल्स का ज़्यादा यूज़ हो रहा है, नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आपका बहुत ही कम यूज़ हो रहा है मसल्स का, तो ये क्या एक फाइन मोटर स्किल्स है, आपको याद रखना है। उसी तरह नेक्स्ट जो रहेगा आपको ग्रोस मोटर स्किल, इसमें मसल्स का ज़्यादा यूज़ हो रहा है। जैसे कि जंपिंग कर रहे हो, रनिंग कर रहे हो, स्विमिंग कर रहे हो, तो इसमें क्या है, आपकी मसल्स का क्या हो रहा है, ज़्यादा यूज़ हो रहा है। तो ये विकास के दो आयाम होते हैं, शारीरिक विकास और गत्यात्मक विकास। और गत्यात्मक विकास भी दो प्रकार के होते हैं, फाइन मोटर स्किल्स और gross motor skill. I hope कि आपको ये पॉइंट भी क्लियर हुए होंगे। तो आज का ये टॉपिक था, ठीक है। मैंने आपको वृद्धि एवं विकास कराया है और वृद्धि आपको अच्छे से समझाई, विकास आपको अच्छे से कराया है, विकास के आयाम। तो यहाँ से आपका एक नंबर का क्वेश्चन बन जाता है। तो चलिए मिलते हैं कल की नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको Bal vikas ke siddhant कराने वाली हूँ, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको बताया कि बाल जो आपका child development होता है, यहाँ से आपके दो से तीन नंबर्स बनने के चांस होते हैं एग्जाम में, ठीक है। इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और थोड़ा बड़ा भी है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं कोशिश करूँगी आपका कंप्लीट जो है child development कवर कराने की, ठीक है, जिसमें आपके Bal vikas ke siddhant आएंगे, अवस्थाएं आएंगी, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट अवस्थाएं तो एक पूछी ही पूछी जाती है। उसके बाद वंशानुक्रम, वातावरण, हेरिडिटी, एनवायरनमेंट से भी क्वेश्चंस बनता है। तो ये सभी क्या कहाँ से आते हैं, ये child development के अंदर से आते हैं। तो आज का वीडियो छोटा सा रहा था, कल का जो वीडियो रहेगा थोड़ा बड़ा रहेगा, ठीक है, पंद्रह बीस मिनट का हो जाएगा, लेकिन उसमें मैं कोशिश करूँगी कंप्लीट child development आपका कवर कराने की। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। अगर कोई डाउट हो किसी भी पॉइंट से रिलेटेड, ठीक है, टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगी आपके डाउट को क्लियर करने की। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन क्लिक करनी है, जिससे क्या है मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.